नमस्कार आप देख रहे हैं सिटी हल्चन मैं संचना चोपड़ा शुरू करते हैं आज की खबरों का स्रिसिला नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं सिटी हल्चन मैं हूँ आपके साथ अशुक चोपड़ा भोले भाले लोगों को अपने हनी ट्रैप में फसा कर मोटी रकम एठने वले इक गिरोहों की दो महलाओं साहित तीन लोगों को रूप नगर पुलिस ने गृत्तर करने में सपलत प्रापत की है जबकि इस गिरोहों का सरगना अभी भी पुलिस की ग्रिप से बाहर है जिसे पकड़ने के लिए पुलिस दोरा चापे मारी की जा रही है इस बात का खुलासा खुद ठाना सिटी रूप नगर के परमों के इंस्पेक्टर पवन चोधरी ने पत्तरकारों से ब पस जाता तो उसे ब्लैक मिल कर मोटी रकम एठा करते थे ठाना परभारी इंस्पेक्टर पवन चोधरी ने का कि रूप नगर की ही एक महला ने पुलिस के पास शिकायत दर्ज करवाई थी कि ममता और उसके पती रीपू दमन ने उसकी अश्लील वीडियो बना ली थी और उ जा सके इसी मामले में सिमरन उसका दोस्ट सनी और दिलंधर निवासी भी साथ दे रहे थे उसी अधार पर जहें मामला दर्ज कर दो महलाओं से तीन लोगों को ग्रिफतर किया जा चुका है ठाना परभारी ने कहा कि जैसे जैसे जाच आगे बढ़ेगी बैसे बैसे और भी कि कई चोकाने वाले खुलासे होने की उमीद की जा सकती है क्या कहा ठाना परभारी सिटी रूप नगर इंस्पेक्टर पवन्चोधरी ने आप खुद ही सुनें जड़े जड़े एजड बंद्यान उन टार्यट कर देए अपनी एज जाए जाना थी सारे गरोदे कि नेकने उमर्दे लादे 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 है जबें कोई 50 है कोई 40 है एक लड़की 25 भी है वख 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 उमर्दे है पर इना जड़ा मेन कल्परेटर रिपूदमन हुझ करना भाकी है हुझ जड़े पर इनु जढ़े असी आरेस्ट कराराँ के ता सारा घड़ा समझने कलीर होय गिस लड़क के को बेर एंद्स अधर हो लड़की ने ने साधिम्रम कि ए्ट वख रिदधिए व जड़की ने सध्डीकृ ने असारा기도 साफ किती जगिज़ए स जड़ी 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 मेल्ले इसी के रोपड़ शायर चे एक जड़ा हनी ट्रैप ननस्वंधत गैंग जड़ा वर्क करया और जड़े पड़े लोकानू अपनी ठगीदा श्कार बना रहे हैं जड़े जड़ा एक लोकल रेजिडेंट एक लेड़ी ने कंप्लेंट दर्ड़ कीती है। जड़े अपने जड़े ब्याना चे दर्जकर आया के ममता अधा हस्वंडरी पूदमन एक लड़की सिंधन ते एक अधा फ्रेंट सनी ते एक उना ने जलंदन रस्वंधत ब्यक्ती जड़ा उजगा अधाए का देजिक लिए खे जड़ा नाम प्रकाश नाम दर्जकर आया के एक जड़ा ममता ते रिंपूदमन ने जड़ी वीडियो बना ली जड़े लिए जड़े जड़े ते वीडियो तो बाद उ उन्हों जड़े जड़ा मुझवर कर रहे हैंसी कि वा पैसे जड़े मंग किती ते कुछ पैसे एने देवी देते सो इस मकदे जड़े बयाना देदार्ते सी मकदमा दज करके मम्ता सिंद्रन ते जड़ा सनीन वजी गिफतर कर लिया ते इन तो अजड़ी थौरों सड़ी पुष्खिश जारी है इना दी पुष्खिश जड़े संबने आया कि इना ने काफी बयक्तियान जड़ा अपनी ठगीदा शिकार बनाया है ते इना जड़ा वर्किंग जड़ा कमें सी कोई बंधिनों टार्गट करके और उनों जड़ा अपनी जार्च पलना फसंदे सी उतो बाद फिर जड़े जड सकता होरवी खेलासे हों कि इना ने क्योंके इना दी जड़ी लिस्ट सिर्फ जड़े सानू कट ना माला पता लग गया कि इटे-टे बंधियां पर आसी आज आज आले दिना सारा जड़ा एक्स्प्लोर करांगे कि कि इडे-टे-बंधिया नों ने ठाकी इस तरह के जमें इ पर यह मैं शुरू आती दो और चता मोंट लखांची डिमांड कर दे सी बादची सेटल कर लाएं कि इस सेटी हल चल के लिए रूप नगर से ब्यूरो रपॉर्ट अभी के लिए बस इतना ही मुझे दे इजासत आप देखते में सिटी हल चल सैनी इलक्ट्रोनिक नंगल शिरी अनन्दपुर सहय मुख्यमारग गाओं भ्रमपुर यहां आपको मिलेंगे LG और सेमसंग कोंपनी के फ्रेच, LCD, वाशी मशीन, मोबाइल सहिट, अन्या अलक्ट्रोनिक सामान के अलावा सलीप बेल के गदे और क्रोकरी का सामान भी बहभी नए नए डिजाइनों और बाजार से सस्ते दाउं पर तो देर किस बात की है जल्द पहुंचे सैनी इलक्ट्रोनिक गाओं बरहंपुर हमारा फोन नंबर है 98769-72127 चोपड़ा सिलाए मशीन एंड कोस्मेटिक अड़ा मारकेट नंगल यहां आपको मिलेगा कोस्मेटिक का हर वो सामान जो ब्यूटी पार्लर, सैलून वा महिलाओं के प्रति दिन प्रयोग में आता है यही नहीं इसके अलावा सैलून की कुर्सियां, सोफा, दुलहनों के लिए फैंसी चूड़ा, नेल आर्ट, आर्टिफिशल जूलरी, हेर अकसेसरी वो सेंट इत्यादी बाजार से सस्ते वा थोकदाम पर मिलते हैं एक बार जरूर सेवा का मौका दें हमारा फोन नंबर है 9815482433, दूसरा 987888858 करते हैं चोप्रा सिविंग मशीन एंड कोस्मेटिक्स हमारी यहां पर सलून का सभी सामान मिलता है। चोप्रा सिविंग मशीन एंड कोस्मेटिक्स हमारी यहां पर सामान मिलता है। चोप्रा सिविंग मशीन एंड कोस्मेटिक्स हमारी यहां आपकी नजर आटोमेटिक मशीनों से जाच करने के उपरान आपके चेहरे के हिसाब से चश्मा लगाया जाता है। हो भी चंद मिन्टों में और हाँ नजर चेक करने की कोई फीज भी वसूल नहीं की जाती। हमारा फोन नंबर है 9915584190 तो जरूर एक बार सेवा का मौका दें।